मुजफ्फरपुर जिले के मीनापुर प्रखंड के बनघारा गांव की 8 साल की शिप्रा हादसे में अपने दोनों पैर गंवाने के बाद भी यूपीएससी करने का सपना संजोए हुए है। यूकेजी की छात्रा शिप्रा को आज तक सरकारी स्तर पर ट्राई साइकिल नसीब नहीं हुई। पिता रोज साइकिल से बेटी को स्कूल पहुंचाते हैं। बच्ची की हिम्मत ऐसी कि वो अपने हाथ और सिर के बल कुछ दूर तक चल भी लेती है। होनहार ऐसी कि अपनी कक्षा में अभी से वो हमेशा अव्वल आती है। आज शिप्रा से आसपास के बच्चे सीख ले रहे हैं। शिप्रा की दादी फूल बदन देवी ने कहा कि 31 दिसंबर 2018 को 5 साल की शिप्रा नर्सरी की क्लास करने स्कूल जा रही थी। इस बीच तेज रफ्तार आ रही बालू लदे ट्रक ने शिप्रा को बुरी तरह से रौंद दिया। एक पैर तो घटनास्थल पर ही शरीर से अलग हो गया, दूसरा बुरी तरीके से जख्मी।
बैग टांग लिया, दौड़ते दौड़ते चल गई। वहाँ पे उधर से ट्रक आ रहा था सीभर रोड से, इसको चाप दिया, उसी जगह चाप दिया। एगो गोड़ तो उसी जगह कट के रह गया, एगो पैर मतलब कि पूरा से कुचला गया था। तो लेकर के हम लोग मेडिकल गए, वहाँ इलाज चला, रात भर तो वहाँ रखे। उसके बाद कहा कि यहाँ नहीं कुछ होने वाला है, तो हम लोग लेकर के चले गए पटना एम्स में। एम्स में गए सर, वहाँ पे 3 महीना इलाज चला। वहाँ गए तो वो पैर जो था लगा हुआ उसका काट के हटा दिया गया। 3 महीना इलाज चला। 3 महीना के बाद घर पे आए। घर पे आए तो लगातार इसका पैर में घाव होते था। कितना बार इसका फिर सर्जरी दोबारा दोबारा हुआ है दोनों पैर का। बुझिए ना, लगभग साल भर इलाज चला है। 1 साल इलाज करने के बाद इसका पिता जॉब कर रहा था प्राइवेट, वो भी छोड़ दिया। जो पैसा कमाया हुआ था इस बच्चा में लगा दिया।
डॉक्टरों ने बच्ची के बचे हुए पैर को बचाने की कोशिश की, लेकिन उस पैर को बचाया नहीं जा सका। पटना एम्स में इलाज के बाद जख्मी पैर को भी काटकर हटा दिया गया। घटना के वक्त पिता Shail Kumar Das micro finance company में जॉब करते थे। शिप्रा दोनों पैर गंवाने के बाद स्वस्थ होकर घर लौटी तो फिर से स्कूल जाने की जिद पर अड़ गई। बेटी की जिद के आगे पिता को माइक्रो फाइनेंस कंपनी की जॉब छोड़नी पड़ी। अब वो साइकिल पर बेटी को स्कूल ले जाते हैं। शिप्रा का नामांकन सरकारी स्कूल में भी है, लेकिन शिप्रा के पढ़ने की ललक को देखते हुए बनघारा के ही रोड बर्ड पब्लिक स्कूल ने निःशुल्क शिक्षा देने की घोषणा की। शिप्रा वहां रोज पिता की मदद से साइकिल से जाती है।
अब 8 साल की हो गई है। यूकेजी क्लास की वो तेज तर्रार छात्रा है। शिप्रा की पढ़ाई नियमित हो गई, लेकिन आर्थिक तंगी के कारण दाल रोटी पर संकट है। बेटी के हट के आगे पिता शैल कुमार दास ने जॉब भी छोड़ दी। मां अनिता कुमारी कहती हैं कि बेटी की सरकारी सहायता के लिए कई बार प्रखंड मुख्यालय के चक्कर लगाए, लेकिन सुनने वाला कोई नहीं। उसे एक ट्राई साइकिल की भी मदद नहीं मिली।
जी अप्लाई किए थे।
क्या हुआ उसका?
पेंशन नहीं मिला है सर, 400 रुपया मिल रहा है।
पेंशन तो जो 400 के आता है विकलांग वाला, वो तो आती है अभी 2-3 महीना से लेकिन रुक गया है।
सरकार की ओर से कोई मदद मिला?
सरकार से तो कोई मदद नहीं मिला। सोनू सूद सर ने बोले हैं पैर के अभी लगाएंगे हम पैर।
क्या बनना चाहती है?
कलेक्टर बनना चाहते हैं।
कैसे बनोगे?
पढ़ लिख कर बनेंगे।
पढ़कर।
जी।
और पढ़ाई में कहाँ से मदद मिल रही है तुमको?
पापा मम्मी घर पर पढ़ाते हैं।
अच्छा, स्कूल वाले, ट्यूशन वाले, वो लोग भी पैसा लेते हैं तुमसे?
इसको पढ़ाते हैं।
लेते हैं।
लेते हैं।
लेते हैं। स्कूल की तरफ से कोई मदद तुमको नहीं मिली?
नहीं।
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 हालांकि शिक्षा विभाग की ओर से लगे दिव्यांग शिविर में शिप्रा का आवेदन लिया गया है। उसे हर संभव सहायता का आश्वासन दिया गया है। शिप्रा के पिता कहते हैं कि बेटी की पढ़ाई अब बाधित नहीं होने देंगे। जीविका उपार्जन के लिए घर पर ही कारोबार शुरू करेंगे, लेकिन बेटी का सपना जरूर पूरा करेंगे। NBT online की रिपोर्ट।